वाह, क्या पकौड़े बने हैं और किस चीज़ से ये पकौड़े बनाए गए हैं, सब ऐसा बोलेंगे जब आप उन्हें बिना बेसन, बिना सूजी, बिना मैदा, बिना चावल के आटे, बिना गेहूं के आटे के बने हुए ये क्रिस्पी चटपटे पकौड़े बना करके खिलाएंगे, सब आपकी तारीफ करते जाएंगे। इतने ज़बरदस्त पकौड़े बन करके तैयार होते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट करके मैंने लिया है, इसे इसमें डाल देंगे। इसके साथ इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन, हरी मिर्ची मैं डाल रही हूँ और धनिया पत्ता इसमें डाल देंगे और साथ में डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, एक छोटा चम्मच जीरा इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और ओरेगानो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ। आपके पास ओरेगानो नहीं हो तो आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे है पकौड़े का मेन इंग्रेडिएंट्स, ये कोई दाल नहीं है, ये क्या है वीडियो क्लास में आपको पता चल जाएगा। और इसको हम दो कप ले लेंगे और इसे अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे तीन से चार बार, ताकि इसमें जो भी गंदगी है, वाइट कलर का पाउडर है, वो निकल जाए। और ये देखिए अच्छे से वॉश करने के बाद ये काफ़ी साफ़ हो चुका है। और इसमें अब पानी डाल करके इसे तीन घंटे से चार घंटे के लिए सोख होने के लिए रख देंगे। तीन से चार घंटे में ये अच्छे से सोख हो चुका है। अगर इसे आप उंगलियों से काट कर देखेंगे तो काफ़ी आराम से कट रहा है, मतलब ये परफेक्टली सोख हो चुका है। अब एक मिक्सर जार में इसे डाल देंगे। एक चम्मच जीरा इसमें डाल रही हूँ, थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे और इसे एक पकौड़े जितना थिक बैटर में बना करके रेडी कर लेंगे। ये देखिए इसका बैटर इस तरीके का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब इस बैटर को हम प्याज वाला जो हमने चीज़ें रेडी की थी उसमें डाल देंगे। ये बर्तन छोटा लग रहा है इसलिए मैं दूसरा बड़ा बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ, इस तरीके से ट्रांसफ़र कर रही हूँ। और सारे जो हमने बैटर पीस के रखा है सभी इसमें मिक्स कर लेंगे। तीन बार में मेरा ये बैटर पूरा पिसा है तो मैं इसको पूरा इसमें ऐड कर रही हूँ। अब इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ अकॉर्डिंग टू टेस्ट। अब सभी चीज़ों को अच्छे से आप स्पून से मिक्स कर लीजिए या फिर हाथों से मिक्स कर लीजिए। हाथों से इसको काफ़ी अच्छी तरह से फेंटेंगे ताकि इसमें एयर भर जाए और जब पकौड़े बने काफ़ी जालीदार और सॉफ्ट बने अंदर से और बाहर से क्रिस्पी बने। तो इस तरीके से फेंटना है। अब ऑयल को मीडियम गर्म करना है और इसमें पकौड़े के शेप में इस बैटर को ड्रॉप करना है। जितने कढ़ाई में आराम से आ जाए उतने हमें पकौड़े डाल देने हैं और एक साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई होने देना है। मीडियम फ्लेम पे एक साइड से ये दो से तीन मिनट में फ्राई हो जाएंगे हल्के गोल्डन ब्राउन कलर के। अब इसकी साइड्स को हम टर्न कर देंगे, इसे सभी तरफ से हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। ये देखिए पकौड़े हमारे काफ़ी अच्छे फ्राई हो चुके हैं, परफेक्ट कलर इनमें आ चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और यहाँ पे सारी इसी तरह पकौड़े बना करके रेडी कर लेंगे। और इसको मैंने हरी चटनी, प्याज और हरी मिर्च के साथ सर्व किया, ऊपर से हरी धनिया से गार्निश किया है। चलिए इसको अंदर से देख लेते हैं। ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से जालीदार फूले फूले हैं।
ये है हमारे lobia या chawli के पकौड़े, जो एक सब्जी होती है उसके बीज होते हैं ये। तो आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसी नई नई रेसिपीज़ को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को ऑन कर लीजिए, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। Thank you, thanks for watching.